ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, मैं शिविका आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiv Nandini Shivika में हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का ये ज्योतिष वीडियो तुला राशि वालों के लिए बेहद ही खास होने वाला है। उनका प्रेम, प्यार, पढ़ाई, कैरियर, व्यापार, शादी, married life, income, earnings, savings सब कुछ डिटेल में जानेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपका भाग्य इस महीने में कितना आपका साथ देने वाला है और आपका इस महीने में ज़्यादा इनकम होने वाला है या फिर खर्च ज़्यादा होगा, ये भी प्रेडिक्ट करेंगे आपके नवग्रहों के स्थिति के अनुसार। अप्रैल 2023 का मंथली प्रेडिक्शंस करेंगे जिसमें महापरिवर्तन होने वाला है। क्यों? क्योंकि अप्रैल के महीने में आपके देवगुरु बृहस्पति की युति पापी ग्रह राहु के साथ में पूरे छह महीनों के लिए होने जा रहा है, जिसमें कुंडली के एक ही घर में विराजमान होने वाले हैं आपके देवगुरु बृहस्पति और पापी ग्रह महाक्रोधी राहु। और दोस्तों, ये कोई ऐसा वैसा योग नहीं है, ये सबसे बड़ा नेगेटिव नकारात्मक योग जो बनते हैं कुंडली के अंतर्गत उनमें से एक है। और ये योग जब बनता है ना तो कुंडली में बाकी सारे शुभ योग को ये नष्ट कर देता है। इसके साथ ही सूर्य देव भी अपनी पोजीशन चेंज करने वाले हैं। वैसे तो छह महीनों का ये टाइम पीरियड होगा जिसको कि गुरु चांडाल योग भी कहा जाता है, यानी कि कुंडली के एक ही घर में गुरु और राहु का एक साथ में होना उसे गुरु चांडाल योग कहा जाता है, जो कि अब पूरे छह महीनों के लिए बनने जा रहा है। बट परंतु आज की इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ अप्रैल महीने के बारे में प्रेडिक्शंस करेंगे। सो दोस्तों, stay tuned till the end. आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये प्रेडिक्शंस आपके जन्म की राशि चंद्र राशि पर आधारित होगी। दोस्तों, जब अप्रैल महीना शुरू होगा तो आपके राशि से नवग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार से रहेगी जैसे कि आप यहाँ पर खुद देख पा रहे हैं। दोस्तों, आपके राशि से सेवेंथ हाउस में विराजमान रहेंगे राहु के साथ में बुध और शुक्रदेव, नाइन्थ हाउस में मंगल, फर्स्ट हाउस में केतु ग्रह और फिफ्थ हाउस में शनिदेव विराजमान रहेंगे। वहीं छठे घर में विराजमान रहेंगे सूर्य के साथ में आपके देव गुरु बृहस्पति। तो दोस्तों, अब ध्यान से सुनना है, जल्दबाजी में बिल्कुल नहीं सुनना है और अपनी राशि के कुंडली को एनालाइज करके आपको सिर्फ और सिर्फ चीज़ों को सुनना नहीं है, बल्कि आपको उससे समझना भी है। और यकीन मानिए, आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियरली सब कुछ समझ में भी आएगा। दोस्तों, सबसे पहले चलिए बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। आपके राशि के मालिक बनते हैं शुक्रदेव, जो कि आपके सेवेंथ हाउस में विराजमान हैं। कब तक? 6 अप्रैल तक। फिर आपके शुक्र ट्रांजिट करके, यानी कि अपनी पोजीशन को चेंज करके सेवेंथ हाउस से एट हाउस में चले आएंगे। दोस्तों, कुंडली में छठा, आठवां और बारहवां घर कभी भी किसी भी राशि के लिए अच्छा नहीं होता, आपके लिए भी अच्छा नहीं है। तो दोस्तों, 6 अप्रैल से पहले स्वास्थ्य में कोई समस्या नहीं होगी, परंतु उसके बाद का जो टाइम पीरियड है आपको यहाँ पर थोड़ा सा समझना होगा। देखिए, जैसे बुध शरीर के स्किन और नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट करते हैं, बिल्कुल वैसे ही शनि की कंट्रोल, उनका असर सबसे ज़्यादा सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर होता है हमारा। बिल्कुल वैसे ही शुक्र ग्रह का जो संबंध है वो शरीर के निजी हिस्सों में होती है, यानी कि कफ, गुप्तांग, इन चीज़ों में उनका असर ज़्यादा होता है। तो 6 अप्रैल के बाद के समय में आपको अपनी इन चीज़ों के मामले में आपको अपना विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा, खासकर इन मामलों में। क्यों? क्योंकि एक तो शुक्र अपने घर में है, परंतु राहु के साथ में भी विराजमान रहेंगे, ऊपर से रोग के घर में यानी कि त्रिक भाव में भी विराजमान रहेंगे, तो थोड़ा बहुत इश्यूज इस रिलेटेड हो सकती है। बाकी शुक्र की पोजीशन अच्छी है, अपने घर में है, तो थोड़ा सा बस देखभाल करके चलना होगा आपको। तो चलिए अब बात करते हैं आपके लव रिलेशन और पढ़ाई की। और इन दोनों का ही घर कुंडली के अंतर्गत फिफ्थ हाउस का ही होता है और आपके फिफ्थ हाउस के मालिक बनते हैं शनिदेव, जो कि विराजमान है दोस्तों आपके फिफ्थ हाउस में ही, जो कि अपने ही घर में बैठे हुए हैं अपनी राशि में उदय होकर। दोस्तों विद्यार्थियों के लिए ये टाइम बहुत ही अच्छा रहेगा हर लिहाज से, यानी पढ़ाई के रिलेटेड। पढ़ाई बहुत अच्छे से करेंगे बच्चे, मन लगाकर करेंगे। कोई एग्जाम हो, कहीं दूसरे जगह जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं या फिर फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं या फिर कोई एंट्रेंस एग्जाम देना है आपको, तो इन सब में आपको लाभ अवश्य होगा, विद्या बुद्धि में भी। चलिए अब बात करते हैं आपके रिलेशन की। दोस्तों आपके लव रिलेशन में इस महीने ना कुछ ऐसी सिचुएशन आप लोगों को फेस करना पड़ेगा जहां पर आपके लव पार्टनर किसी एक चीज, किसी आपकी एक गलती को बार-बार रिपीट करेंगे आपके सामने, आपको वो चीज बार-बार याद दिलाएंगे, जहां पर आप अपनी पेशेंस लेवल के लिमिट को क्रॉस करके आप दोनों में तू-तू मैं मैं जैसी सिचुएशन, मतलब छोटी मोटी नोक-झोंक, आर्ग्यूमेंट की सिचुएशन बन सकती है। परंतु चिंता मत करिएगा क्योंकि शनि की पोजीशन बहुत अच्छी है, वो आप दोनों को जोड़ के ही रखेंगे, आप दोनों को अलग होने नहीं देंगे। हालांकि जितनी लड़ाई होगी उतनी ही प्यार भी होगी। क्यों भाई? क्योंकि शुक्र अपनी खुद की घर में विराजमान रहेंगे ना, तो जितनी लड़ाई करनी है कर लेना, पर परंतु प्यार में कोई कमी नहीं आएगी। चलिए अब बात करते हैं आपके मैरिड लाइफ की। कुंडली में सेवेंथ हाउस होता है दोस्तों मैरिड लाइफ का, जिसके मालिक बनते हैं आपके मंगल, जिनकी पोजीशन है नाइन्थ हाउस में। बहुत अच्छा पोजीशन है, पर आपके सेवेंथ हाउस में राहु की प्रेजेंस आप में थोड़ा एग्रेशन ला सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है आप दोनों के बीच में, क्योंकि राहु के साथ में बुध भी विराजमान रहेंगे, जड़ बुद्धि हो सकती है। परंतु मंगल बहुत अच्छे पोजीशन में है, पर अपने घर में पर नजर नहीं डाल पा रहे हैं, तो उसे बचाने की कोशिश तो करेंगे, यानी कि मंगल अपने घर को बचाने की, अपनी मैरिड लाइफ के घर को बचाने की कोशिश तो करेंगे, पर उतना कामयाब वो नहीं हो पाएंगे। और एक बात, राहु आपके सेवेंथ हाउस में अक्टूबर महीने तक रहेंगे, तो तब तक आपको थोड़ा बैलेंस में रहकर ही चलना होगा अपनी लाइफ पार्टनर के साथ। अब चलिए बात करते हैं आपके भाग्य, करियर की और बिजनेस की। आपके भाग्य के मालिक बनते हैं बुध और करियर के चंद्रमा। दोस्तों बुध की पोजीशन ना ही ज़्यादा अच्छा है और ना ही बुरा है, क्योंकि राहु के साथ में है, परंतु भाग्य के स्थान में मंगल भी तो विराजमान है ना, तो मंगल थोड़ा भाग्य के उन्नति में बुध को हेल्प करेंगे। और कुछ के जिनकी शादी नहीं हुई है उनके लिए उनका मंगल मेहरबान है दोस्तों, अच्छे लाइफ पार्टनर दिलाने में मदद करेंगे। और कुछ की तो शादी भी हो सकती है, परंतु मंगल चौथी दृष्टि से आपके बारहवें घर को यानी कि ट्वेल्थ हाउस को भी देख रहे हैं, तो खर्च अधिक हो सकता है आपसे। भाग्य का साथ नॉर्मल यानी कि सामान्य रहेगा, पर मंगल आप पर मेहरबान है दोस्तों, तो आपकी बॉन्ड अपनी माताजी के साथ बेहतर होगी। कोई प्लॉट, प्रॉपर्टी, लैंड या कोई नया गाड़ी भी आप खरीद सकते हैं। और हाँ, ये चीज़ मैं नहीं कह रही हूँ, ये चीज़ आपके भाग्य के स्थान में बैठे हुए आपके मंगल आपके लिए ये योग बना रहे हैं, आपको हिंट दे रहे हैं कि अगर आप ये चीज़ें खरीदते हैं तो आप बिना किसी झंझट के आप खरीद सकते हैं। लेकिन परंतु भाग्य के जो मालिक है ना, वो थोड़ा सा सामान्य वाले पोजीशन में है, तो थोड़ी बहुत आपको अड़चनों का सामना करना ही पड़ेगा। कोशिश करिएगा, अड़चने आएंगी थोड़ी बहुत खरीदने में, क्योंकि बुध भाग्य के मालिक के साथ में राहु भी तो हैं, पर खरीद ही लोगे। परंतु एट the end आप उस चीज़ों को, आप जो भी खरीदना चाहते हैं उन चीज़ों को आप खरीद ही लोगे। क्यों? क्योंकि मंगल मेहरबान है। कोई भी शुभ कार्य अगर आप करवाना चाहते हैं तो थोड़ी बहुत अड़चने आएंगे, पर पूरा हो ही जाएगा, क्योंकि बुध अपनी ही राशि में होंगे। तो भाग्य के लिहाज से आपका अप्रैल के महीने में आपका जो भाग्य है वो आपका सामान्य तौर पर आपका साथ देंगे, परंतु प्राइवेट जॉब हो या गवर्नमेंट की हो या फिर बात की जाए प्रमोशन की, तो कोशिश आपको अपनी 200% करनी होगी, तभी आपको रिजल्ट दिखेगा। अदरवाइज अगर आप एक कोशिश करके हाथ पर हाथ देकर बैठ जाओगे ना, तो वहां पर आपको कोई भी किसी भी प्रकार का रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि भाग्य इतना साथ नहीं देंगे। दौड़ भाग आपको करनी ही होगी, मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी, तभी आपको सक्सेस मिलेगी, लेकिन एंड में ही। अब करियर की बात करें तो अनसेटिस्फाइड जोन रहेगा आपका, क्योंकि चंद्रदेव हैं आपके मालिक, जो हर सवा दो दिन में ट्रांजिट करते रहते हैं, और चंद्रमा का असर सबसे ज्यादा इंसान के मन पर ज्यादा पड़ता है। तो जाहिर सी बात है, मन आपका कभी स्थिर रहेगा नहीं। जैसे कि जो भी आप जॉब करते हैं, आप सोचोगे कि यार इससे भी बेटर जॉब आप कर सकते हो और डिजर्व भी करते हो, यानी एक पोस्ट पे रह के आप वैकेंसी को देखना, ये सब चलता रहेगा आपका। चलिए अब बात करते हैं आपके बिजनेस की। बुध सेवेंथ हाउस में बिजनेस में कठिनाइयों के साथ इनकम होगी, परंतु शुक्र इधर आपसे सेविंग्स कराने के लिए आपको चालाक भी बनाएंगे, यानी कि आप चालाकी से आप सेविंग्स करोगे इस महीने में, परंतु आपका अपने रिलेटिव के साथ कुछ बहसबाजी भी हो सकती है। दोस्तों बिजनेस में ग्रोथ होगा, पर कॉम्पिटिटर्स भी होंगे जो आपसे आगे बढ़ना चाहेंगे। मंगल की पोजीशन अच्छी है, भाग्य का साथ थोड़ा दिलाएंगे आपको। बुध अपनी राशि में है, शुक्र भी अपनी राशि में विराजमान रहेंगे, शनि भी अपनी फिफ्थ हाउस अपने ही घर में रहेंगे। तो बिजनेस में ग्रोथ तो ऑब्वियसली ही देखी जाएगी, परंतु खर्चे भी होंगे, ध्यान रखिएगा इस बात की। अगर आप उपाय करके अपने शुक्र को मजबूत करना चाहते हैं तो शुक्र ग्रह का बीज मंत्र का जप आपको 108 बार रोजाना जप करना होगा। या फिर अगर आप इतना कुछ नहीं करना चाहते हैं तो मैं एक ही चीज़ कहूँगी कि कालों के काल महाकाल के शरण में चले जाइए, इतना बहुत है ग्रहों की स्थिति को सुधारने के लिए। तो प्यार से कमेंट्स में ओम नमः शिवाय लिख के ग्रैटिट्यूड उन महादेव को शो करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।